बिर्द भारती सकी सहेली सकी सहली कारकरम सुनने वाले सभी शूताओं को मन्नो बोहरिया और रजो मौसी का नमस्कार मैं अच्छी हूँ रजो मौसी और आप कैसे हैं बहुत दिनों बाद मुलाकात हो रही है हाला कि शूता से तो कहना चाहिए हमेशा ही बाचीत होती रहती है बिल्कुल बिल्कुल और कली हमने बात चीत की कि हम अक्सर ये शिकायत करते हैं कि हमें समय ही नहीं मिलता है तो आज हम बिल्कुल समय से बता दें अपने सुनने वालों को कि आज क्या-क्या विंजन हमारे पास है परोस्ते के लिए बिल्कुल और हम वेंजन तो बताएंगे ही और यहां पर मेरा वेंजन का मतलब था कि क्या-क्या विशेर रहेंगे आज के इस दस्तरखान में तो सबसे पहले हम बता देना कि बच्चों को बनाएं आत्मनिर पर कैसे इस पर बाचीत होगी बिल्कुल और हमारे शोताओं ने ब उर्जा के फायदे क्योंकि हाल ही में बहुत सी चीज़ें ऐसी हुई है जो सोलर एनरजी से जुड़ी जो कहना चाहिए एक सिटी बनी है और भी बाते हैं करेंगे आगे बिल्कुल और वेंजन जैसे आपने बोला तो वेंजन ये वो वाला वेंजन है जिसमें खाना बताए आज खाने में क्या क्या आइटम है तो हमारे प्रोग्राम के जो आइटम्स ने हमने बता दिया अपने जुनेवालों को बच्चे तो सच मुछ नाजुक होते हैं और उन्हें आत्म निर्भर बनाने के लिए सच पुछो तो हमें भी बहुत सायम की जरूरत है बिल्कुल आत्म निर्भर होना उनके जीवन के लिए और आपके लिए दोनों के लिए ही एक अच्छा उदेश है बच्चे जब आत्म निर्भर होते हैं तो उनके सामने उनके जीवन में आगे बढ़ने के लिए कई रास्ते होते हैं जिसका चैन वो अपनी सूज बूज से करते हैं औ बिल्कुल और एक और शोता ने लिखा है कि बच्चों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उनके कुछ काम उन्हें खुद ही करने दें बिल्कुल सही लिखा है आपने लेकिन आप उनके काम पर नजर जरूर रखें जैसे स्कूल का होमवर्क, घर में अपने जोते चपल को सही स् यह बिल्कुल अनुशासन करना सिखाना उनको, स्वेम भोजन करना वगरे, इन क्रियाओं से उनके अंदर आत्मनिर्भरता बढ़ेगी और अनुशासन भी आएगा जो मैंने पीच पे ही कह दिया था, बिल्कुल और रज्यो मौसी एक जो सबसे बहुत महत्पूर्ण चीज है कि आत्मनिर्भर बनने से पहले, बच्चों में धैरे जो है, धैरे बहुत जरूरी है, और ये धैरे बढ़ानी के लिए छोटी-छोटी चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए, बच्चपन से ही, जैसे कि बच्चे अगर कुछ खिलोना, अगर खेल रहे हैं, और खिलोने ख जीत है, खेल में हो, या पढ़ाई में हो, तो आर को भी कैसे स्वीकारना है, और उसके प्रतिद्वन्दी या जिससे प्रतियोगिता हो रही है, या केल हो रहा है, उसके प्रति किसी तरह का मलिन मतबिचार मन मिना रखे, लेकिन आजकर जानते हूं, ऐसे बहुत सारे खेल जो आपने ही बात कही अभी कि उन्हें ध्यार सिखाना बहुत जरूरी ऐसे बहुत सारी गेम्स हैं जो बच्चों को अगर आप बनाने के लिए दे दें तो बड़ी देर तक उसमें उलजे रहते हैं उसमें लगे रहते हैं क्योंकि उसमें वक्त लगता है मैंने भी अपने तुमने देख्यों होंगे न वैसे जी हाँ जी हाँ आजकल तो बाजार में बहुत कहना चाहिए कि मानसिक विकास के लिए बच्चों के बहुत अच्छे-च्छे खिलोने भी आते हैं और वहीं एक श्रोता है उन्होंने लिखा है कि बच्चा हो या कोई बड़ा वेक्ती श के गुण सिखाएं माता-पिता की नजरों में उनका बच्चा हमेशा छोटा रहता है वे किसी छोटे बच्चे की तरह उसकी हर जरूरतें पूरी करते हैं उनका काम भी खुद भी ही कर देते हैं लेकिन यही आदत आगे चल कर उनके लिए परिशानी खड़ी कर सकती है क्यो समझने वाला हो जाए उससे छोटे-छोटे काम जैसे खिलोने केलने के बाद उसे जगह पर रखाए स्कूल जाने वाले बच्चों को अपना स्कूल बैक उस दिन के टाइम टेबल के अनुसार सेट करके पैन, पैंसिल, रबर वगेरा चेक करें और अपने जोते ड्रेस एक स साथ एक जगह पर रखें, रात में ही तैयार करके रखें, ये कोई माही लिख सकती है, इससे आपको भी सुबह सुबह चीजें ढूंड़ने पड़ेंगी और सिर्फ टिफिन ही बनाना पड़ेगा, स्कूल से लौट कर आने पर भी अपने जोते, कपड़े, बैक वगेरा ज क्या बात है, और ऐसी एक शोता ने अपने पोते के बारे में कहा है कि पोता सारा खिलोने को कबर्ड में उठा कर बैट पर रखा था, तो मैंने उसे पूछा कि क्या कर रहे हो, तो उसने मुझे जवाब दिया, मम्मा ने कहा है कि अपना कबर्ड क्लीन करो, और टोईस अरें अरेंज कर रहा था वो, खिलोने रख रहा था, ऐसा इनका कहना है, तो यहां पर माता जी के लिए एक संदेशी हो सकता है, कि साफ सफाई वाली जगह पर इस इस तरी क्यों मिला, और कोई जगह क्यों नहीं, तो यह इस पर हम सोचें कि इस बच्चे ने वैसा क्यों सोचा, एक और जरूरी बात बहुत मुझे लगता है कि बच्चों को ना कभी दूसरों के सामने आपके घर में कोई पडोसी आया है, या मित्र है, या रिष्टेदार है, उनके सामने में आप अपने बच्चों को ना तो कभी डाटें, ना ही मारें, और उनकी शिकायत करें, क्योंक ये तो बिल्कुल सही बात है और इसी तरह रजमौजी एक जो चीज है कि भई जब फैसले लेने की जो आजादी है कि बच्पन में आप उसे जब छोटे हैं बच्चे तो उनको खिलोने के दुकान ले जाएए और उन्हें खुद चुनने दीजे कि वो कौन सा खिलोना पसंद कर रहे हैं तो ये धीरे-धीरे उनमें कहना चाहिए कि फैसले लेना जब शुरुवात वो कर देंगे उनर आएगा तो आगे भी वो अपनी जिंदगी में जब बड़े फैसले लेने होंगे तो वो कर पाएंगे तो इस तरह से कहना चाहिए कि छोटी-छोटी चीजों से ही बड़ी बड़ी चीज़ें हम कर सकते हैं बिल्कुल एक शोता ने लिखा है कि पहले जमाने में बच्चे संयुक्त परिवार में पले बढ़े उन पर बड़ों का दमाव कम ही होता बच्चे एक दूसरे को देखकर और बड़ों का अनुसरन करके बहुत कुछ सीखते हैं और अ आत्मनिर्भर हो जाते हैं आज के एकल परिवार में बच्चों को कुछ ज्यादा ही महत्व दे कर उन्हें सुरक्षित वातावरन में पाला जा रहा है इससे बच्चों में आत्मनिर्भरता की कमी दिखाई दे रही है वे न तो अपने आप कोई निर्णय ले पाते हैं और नहीं कठिन परिस्थितियों का सामना कर पाते हैं अच्छे वेक्टित्व के लिए बच्चों में आत्मनिर्भर होना अतियावशक है मनुबहुरिया हो सकता है इनकी बात कुछ प्रतिशत सही होगी लेकिन जो मैंने अपने आसपास देखा है बिटिया वो ये कि संयुक्त प्रिवार में फिर भी और लोग चाची बुआ ये जो उनके काम कर देती हैं लेकिन अब बड़े शहरों में जहां सयुक्त परिवार बहुत कम देखने को मिलते हैं वहां पर जहां माता पिता दूनों दफतर जाते हैं तो मैंने देखा है कि बच्चे परिवारों में कुछ परिवारों में वो आत्म निर्फर हो जाते हैं, उनको ये पता है कि मुझे मम्मी आएंगी शाम में पांच बजे तो मुझे अपनी होमबग कर लेने हैं, या शाम में कोई मित्र आ रहा है तो उसके साथ मुझे खेलने जा रहा है, हर तरह की चीजें हम अपने आसपास समाज म मांग गई है, क्योंकि कल वो बच्चा बड़ा होकर फिर बाहर निकलेगा या निकलेगी काम पे, तो उसको पता है कि मुझे बच्पन से ये आदत दी गई है, तो वो आत्म निर्फर होगा और अपने आसपास भी लोगों को यही शिक्षा देगा या समझाएगा या समझा बिल्कुल वो तो है ही और यह तो साथ आप बिल्कुल सही कह रहें रजमौसी और बच्चों को ना कभी भी शॉर्टकट तरीके से काम करना ना सिखाए, जैसे काम की बात हो ही रही है कि अरे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे कर लो, हो जाएगा, तो थोड़ा शॉर्टकट से बचे उन्हें थोड़ा परिश्रम जरूर लगेगा, हमको भी लगेगा, क्योंकि माता पिता होते हैं तो कोई भी माता पिता अपने बच्चों को तकलीफ में नहीं देख सकते, तो उन्हें लगता अरे यह क्यों परिश्रम इतना करें, क्यों हार्ड वर्क करें, तो कई बार माता हैं बोल देती नहीं बेटा तुम इसको ऐसा ऐसा कर दो तो वो जो शौर्ट कट हम जब बोलते हैं उस समय तो हम यह नहीं सोचते प्रभाव पड़ेगा लेकिन आगे चलके यह चीजें कहीं न कहीं परिशानी बन सकती हैं बिल्कुल बिल्कुल यह है और एक शोता है उन्हों हुआ करता था किसे बिचावन ठीक करना है किसे किताबों की अलमारियाँ ठीक करनी है किसे मतलब जूते चपल का रेक साफ करना है हमें तो बच्पन में यह सخت हिरायत दी थी कि अपना खाया हुआ बरतन उठा कर जहां बरतन दोनिक का जगा हो वहां रखना है अगर घर में दाई नहीं आ रही है तो अपना खाया हुआ बरतन धोना भी था और हम सभी भाई बहन को ये काम करना पड़ता था आजकल तो छोटा परिवार है एक या दो बच्चे माबाब दोनों कामकाजी है तो बच्चे स्वतह स्वालम भी बन जाते हैं माइक्रोवेब में अपना खान हाँ बिल्कुल हाँ बिल्कुल तो रज्जो मौसी इसी तरह बच्चों की भी खिलकलाहट घर में गूंचती रहती है ना और कितना खुश्णमा सा अहौल होता है लगला जैसे जीवन है तो बस बाते हो रही थी आत्म निर्भर कैसे बनाना है बच्चों को और बहुत सारे शोता है उन्होंने लिखा भी है और एक शोता है उन्होंने वो ये लिखते हैं कि आत्म निर्भर रहना एक बहुत ही बड़े सम्मान की बात है यदि बच्चे आत्म निर्भर बन जाए तब तो अभिभावकों की आदी से ज़्यादा जिम्मेदारियां अपने आप ही पिर उसी के अनुरूप उन्हें विभिन कोचिंग सेंटर में डाल कर अपने कारे की इती श्री कर लेते हैं जब की ऐसा नहीं है हमें उनकी अभी रूचियां देखनी चाहिए उनके उभरते परों की उड़ान का ध्यान रखते हुए तद अनुकूल वहवार और बनाएगा जिसके फलसरू भी अपनी केरियर को और भी अच्छे ढंक से विक्सित कर आगे बढ़ सकते हैं बहुत ही खुबसूरत बात इन्होंने लिखी है लेकिन अगर आजकल आप अपने आसपास देखो और टेलिविजन चानल्स पे देखो तो मुझे लगता है बहुरि संगीत हो या वो नृत्य हो और उनको competition आप किस तरह से प्रतिस परधाओं में भाग लेंगे आपको किस तरह से नाम कमाना है दुनिया में passion के साथ साथ आपको profession आप क्या आगे बनना चाहते हैं उसको भी लेकर छोटी छोटी जगों से बड़े शेहरों की बात अगर हम ना तो आपने सब्सक्राइए वो आ 책 वशनर को अपनी कला को वहां प्रत्रशित करते और इस तरह के कारिक्रमों में बिल्कुल और रजमौसी और इसकी शुरुआत वो बच्पन से ही कर देते हैं बिल्कुल तभी तो इस लाइक होते हैं कि 6-7 साल के बच्चे और इसकदर इतना बढ़िया गाते हैं अपनी उम्रे के हिसाब से तो ये बात तो है कि इस तरह के चीज़ सीख कर वो और आत्म निर्भर होते हैं उनका आत्म विश्वास बहुत बढ़ता है अब देखो न आप फैसले लेने की बात तो तुमने बता ही इसके साथ-साथ गलतियों से सीखने के बारे में भी उन्हें बहुत बताने की जरुवत है मुझे लगता है कि यदि किसी काम को करते से हमें कोई गलती कर बैठा कोई बच्चा तो आपने कहा था कि उन्हें डाटिये भटगा दिये या मारिये नहीं मारना तो बहुत ही गलत है तो उससे बच्चे डर जाते हैं और उस काम को करने से पिर अपने आपको रोकने लगते हैं और या फिर वो प्रयासी छोड़ देंगे इसलिए बच्चों की गलती पे उन्हें बड़े धैरे से यहां आपके धैरे की जरूरत है इंतहान है तो आप उन्हें समझाएं और बच्चा जरूर सीखता है बहुत जल्दी सीखता है तो वो इधर उधर नहीं जाता है या कहना चाहिए कि गलत खामों की तरफ जो गलत कारे हैं उनकी तरफ नहीं भागता और कभी उसको परिशानी होती है तो वो आपसे वो बाते शेयर करता है तो ये भी ध्यान रखें कि उन्हें विश्वास दिलाएं कि आप उनके हमेशा साथ हैं कई बार ये भी देखने को मिलता है बहुरिया कि जब दोनों माबाप काम करते हैं बाहर जाते हैं तो कहीं मुझे लगता है खासकर माताओं के अंदर वो एक गिल्ट रहता है कि मैं अपने बच्चों को पूरा वक्त नहीं दे पारी हूँ अबल तो ये कहना जरूरी है कि आप किसी तरह के गिल्ट में न रहिए और उसको उसका कॉम्पनसेशन जिसे कहते हैं उसके लिए बच्चों के लिए बहुत सारे पैसे खरच करते हैं और गिफ्ट्स लाते हैं तो यहां बच्चों को ये भी आप एक ऐसा ऐसी फीलिंग न दे कि माबाब के पास बहुत पैसे हैं और वो हमारे लिए इतने तरह तरह के उपहार लेकर हमेशा आते रहते हैं उनको पैसों की कीमत भी समझाने की सब्सक्राइब बिल्कुल जरूरत है और रही बात इनाम की तो इनाम जरूर दीजिए जब वो कुछ अच्छा काम करते हैं चोटी चोटी उपलब्दियां भी अगर वो लेकर आते हैं तो उस समय उन्हें इनाम दीजिए उन्हें प्रतसाहित कीजिए अच्छे कामों के लिए तो ये हर जिद को पूरी करना भी जरूरी नहीं है बिल्कुल और इस तरह से तो बच्चे जिद्धी बन जाएंगे बिल पुत्रणा लच्छन पारणा मा मतलब पुत्र हो या पुत्री उसके लक्षन पालने में उनके माता पिता को पता चल जाता है कि बड़ा होकर तरक्की जरूर करेगा इसके लिए इसलिए उन बच्चों को योग के सिक्षा दे कर आत्म निर्भर बनाने के साथ आतम बढ़ाने के लिए उनके माता-पिता का एहम रोल होता है। बिलकुल ये तो बहुत जरूरी है। बिलकुल बहुत सारे संदेश हमारे पास आगे हैं। बहुत सारे जानकारी हमारे शोता उनने लिखके भेज़े है। बिलकुल और जैसे की एक शोता हैं उन्होंने लिखके भेज़े हैं कि हर साल सूरे से पृत्वी पर पहुँचने वाली उर्जा की मातरा धर्ती पर पाये जाने वाले समस्त कोईले, तेल, गैस, आधी की मातरा से 130 गुना अधिक है। सौरे उर्जा वो उर्जा है जो सीधे सूरे से ही प्राप्त की जाती है वैसे तो सौरे उर्जा का इस्तमाल पेड़ पौधे, जीव जन्तूओं और जलवायू द्वारा किसी विभिन इस्तर पर किया जाता है लेकिन आजकल सौरे उर्जा से विद्धुत उत्पन करने का प्रचलन बढ़ गया है सौर्य उर्जा से विद्धुत उत्पन करने के लिए सोलर पैनल का इस्तमाल किया जाता है विज्ञान एवं तक्निक में होने वाले विकास की मदद से मनुश्री ने ऐसी तक्निक इजाद कर ली है जिसे धर्ती पर पढ़ने वाली सूरज की किर्णों को विज्ञान एवं तक्निक की मदद से विद्धुत में परिवर्थित किया जाता है बिल्कुल ये सोलर पैनल तुमने भी देखा होगा बिटिया कई जगहों पे देखने को मिलता है कुछ लोगों ने अपने घरों के छटों पे लगा रखे है होटलों में देखने को मिलत है ऐसे एक और संदेश है बहुरिया ये मैं परदू सौर उर्जा एक प्राकृतिक उर्जा का विशाल भंडार है वो स्वेमी अपने आप में धरा की विक्रीतियों को विनश्ट कर धर्ती को प्राकृतिक रूप में रखने में समर्थ है फिर यदि हम उसके इस प्राकृत उर्जा भंडार का प्रयोग अपने और समाज के हित्मे करते हैं तो हम धर्ती और उसके वातावरण को प्रदूशन मुक्त रखने में समर्थ हो सकते हैं इससे हम विद्दूत का उत्पादन कर कार्बन उत्सरजन दर को कम कर ग्लोबल वामिंग की बढ़ती दर को अक्षित रख सकते हैं बिगडे हुए मौसम चक्र में सुधार ला सकते हैं और इस तरह सौर उर्जा हमारे जीवन में बहुत महत्वपोन हैं क्या बात है और सौर उर्जा की जैसे बात होई रही है तो यह तो है ही किस जो सूरी की किर्णों से प्राप्त होती है वो उर्जा को सौरी उर्जा कहते हैं और यह जो है यह अक्षे उर्जा स्रोत है यानि कि इसका कभी शेह नहीं होता यह सीधे सूरे से मिलती है इसको ना पैनल कहलाता है फोटो वोल्टिक पैनल और होते हैं और हीटर होता है सोलर थर्मल होता है और इसके द्वारा जो है विद्धुत उर्जा में इसको बदला जाता है सूरी की किर्णों को और सोलर टेक्नोलोजी की अगर हम बात करें तो इसके द्वारा इस उर्जा का जो है आना सोलर कूकर भी आते हैं और सौर परिवहन भी हैं कई वेवसाइक और अगर हम बात करें उद्योगों में इसका उपयोग किया जाता है तो इस तरह बहुत तरह से सौर उर्जा का हमारे जीवन में बहुत एक और मेसेज है सौर उर्जा का तो सबसे बड़ा फायदा यही है एक रोता ने लिखके भेजा है कि बिजली बचेगी खाना पॉष्टिक बनेगा भी तुमने बताया कि हम खाना भी बना सकते हैं और वायू प्रदूशन से भी बचे रहेंगे इन्होंने लिखके भेजा है कि दीव की भौगोलिक स्थीतियों के अलावा स्थानिय प्रयासो के कारण देश का पहला ऐसा शहर फर्स्ट सिटी ओफ इंडिया है जो दिन में सौ प्रतिशत सौर उर्जा से चल रहा है जिसमें बाहरी उर्जा की खपत नहीं परिचालन लागत का कम होना आसान और विश्वसनिय है ये पर्यावरन के अनुकूल है आर्थिक रूप से नानतरं आसान है जहां तक आर्थिक रूप से लापकारी की बात है तो उसमें बहुरिया ये हैं कि जब आप इसको वेक्तिकत इस्ते माल के लिए लगाते हैं तो खर्च जादा होता है लेकिन सब्सीटी भी मिलता है हाँ बिल्कुल सबसीडी मिलता है सरकार जो केंद्र सरकार है उनके द्वारा सबसीडी दिया जाता है और अगर आप घर पर अगर पैनल लगवा रहे हैं या वेवसाय में अगर आप इसको यूज कर रहे हैं और इसी तरह किसानों के लिए भी कुसुम योजना की शुरुवात की गई है जिसके तहट इस तरह के जो सोलर सिस्टम आप लगवाना चाहते हैं खेदों में तो आप लगवा सकते हैं तो कहीं न कहीं ये है कि कुछ कम्या है तो बहुत से फायदे भी है तुमने फोटो वेल्टिक सोलर एनरजी की भी बात की थी क्योंकि बहुत तरह के सोलर की हम बात कर रहे थे इस उर्जा की बात कर रहे थे तो पांच तरह के होते हैं और उसमें एक है फोटो वेल्टिक सोलर एनरजी ये सोलर पावर का सबसे सामान्य रूप है कहते हैं और इसे सोलर सेल सिस्टम के नाम से भी जानते हैं और ये सीधे सूरी के किरंट से इलेक्रि यह जो है यह दूसरा रूप है और इसे सीधे प्रकृती से लिया गया है सूरी की किरंड से पानी को गर्म किया जाता है फिर उसे विद्धुत उर्जा में परिवर्थन किया जाता है तो जैसे घर में पानी गर्म करना है स्विमिंग पूल में जैसे पानी आपको गर्म करना ह तो इस तरह से आप उसका उप्योग कर सकते हैं बिल्कुल और फिर solar power plant भी होता है तो यह हम अभी बता दें या गीत वीट सुनके या इसके बारे में तो बता ही देंका हम सकम है बैस solar power plant के हम बात कर रहे हैं यह solar energy का तीसरा प्रकार है जिसका उप्योग अधिकतर बड़े industries में होता है जहां सूरी की किरंड से सीधे solar electricity बनता है और इसके बाद passive solar heating भी है यह भी बहुत पुराना solar energy system है इसका उप्योग घर या office के लिए रोशनी करने के लिए किया जाता है ठंड के समय में घर को गर्म रखने के लिए और अंदर बहुत सारी रोशनी रहे इसके अनुसार रूम के अंदर खिड क्याम बनाए जाती है और मौसी जी वैसे ही एक solar cooling system होता है इसका उप्योग सूरी की कीरंड से ठंडा करने के लिए किया जाता है जैसे की refrigerator है, air conditioner जैसे हो गया तो इसके लिए thermal seatland प्रणाली की तरह ये काम करता है जो तापमान को कम करके ठंडा रखता है तो इस तरह के बहुत सारे प्रकार है solar उर्जा के और बहुरिया एक संदेश है उसको उसमें हुने लिखके भेजा है कि solar उर्जा स्वच्छ है ये कोई carbon उत्सर्जन या अन्य गर्मी रोकने वाली green house कैसे नहीं बनाता है और ये जिवाश में इंधन के लिए खनन या drilling से जुड़ी पर्यावर नियक शती से बच्चाता है और इसके अलावा भाप turbine का उप्योग करके बिजली उत्पन करने वाले बिजली सैयत्रों के विपरीद सौर उर्जा भी बहुत कम या बिल्कुल पानी का उप्योग नहीं करती है क्या बात है तो ये तो है ही कि इससे हानिकारक radiation जो है उनका खत्रा नहीं होता तो परियावरेंट भी हमारा बचा रहता है हाँ तो भई सवेरे के सूरज की बात हो रही है सूरज से जो हमें मिलता तो ये सवेरे का सूरज हम सब को कितना लाव कर रही है बिल्कुल और जैसे कि हमारे शुरताओं ने भी लिखा कि इससे जो है बिजली की जो है बचत काफी होती है कहना चाहिए कि ना के बराबर होती है तो अगर ये सिस्टम आपने लगाया है घर में सोलर सिस्टम के तो इससे बिजली की काफी बचत होगी और साथ ही प्रदूशन की जो बात की जाया बिल्कुल बचाया जा सकता है और solar energy का जो उपयोग हम अगर बताएं तो घर के सारे जो electronic उपकरण होते हैं उनके बैटरी को चार्ज कर सकते हैं और उनकी मदद से घर में जो है बिजली का उत्पादन तो करी सकते हैं और electric गाड़ियां जो कहना चाहिए कि आजकर सबसे बड़ा फायदा जो है क्रिशी जो pump होता है उसमें सौरे उर्जा को अगर हम उसका उपयोग करें तो उसको हम क्रिशी में उपयोग कर सकते हैं और उसके बाद किसी भी महंगे स्रोतों की जरूरत नहीं पड़ेगी किसानों को उन पर निर्भर नहीं होना पड़ेगा तो इस तरह के बहुत से फायदे हैं अभी हाल में हमने ये भी सुन जी मनुबहुरिया कि पूरा शहर पूलर सिस्टम से चल रहा है अब जल्दी बताओ वो कहां पर हाँ बिल्कुल साची शहर है जो की मदपिदेश का है और यहां पर तीन मेगावार्ट सोलर सिस्टम लगाया गया है और भी जो मेगावार्ट सोलर सिस्टम का प्रयास किया जा रहा है वहां पर स्ट्रीट लाइट यहां तक की सारे जो सिस्टम हो रहे हैं वो सोलर सिस्टम के थ्रू ही किया जा रहा है और ये कोशिश की जा रही है और कहना चाहिए कि देश का पहला सोलर सिटी बन गया है जैसे कि हमारे एक शुरता ने लिखा भी था दीव जो है वो है लेकिन वो भोगौलिक स्थितियों के कारण था और इस साची को सोलर सिटी बनाने के पीछे काफी लोगों की मेहनत है काफी चीजें जो है कहना चाहिए कि हो रही है अच्छी बाते है और बहुत सारे उपकरन है हाँ बहुत सारे उपकरन है बिलकुल कुछ तो वो सोलर पैनल है या सोलर टॉर्च है सोलर बैटरी है सोलर कुकर है सोलर कुकर तो हमने बहुत पहले भी सुना waren Heater, Solar Lamp, Solar Bhop, Solar Chimney, Street Lights,排동 πbst ίας right, Soul phone help Chargers, Solar अट्जा पंखा रफ्रिजिरेटर के लिए तक और विकास की बात हो रही है लेकिन कुछ-कुछ जैसे कम्या है कि अगर जैसे सूरी की किर्णे अगर नहीं है और बर्षात का समय है या फिर धूप नहीं है और ठंड का समय है तो और रात्री के समय जब सूरी की किर्णे नहीं होंगी उस समय यह जो सिस्टम है वो उतना काम नहीं करेगा तो इसके लिए भी प्रयास जारी है और बहुत से देश में इस तरह की प्रयास किये जा रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही लाफकारी होगा बिलकुल बिलकुल और मौसी जी वेंजन से जुड़ी ही बाते भी हमारे शुरताओं ने लिखी है और बहुत टेस्टी कु मैदा, एक टेबल स्पून दही, एक टी स्पून बेसन, एक टी स्पून गरम खी या तेल, चुटकी भर मीठा सोडा, केसर ये खाने वाला पीला रंग, दो कप शक्कर, एक कप पानी, इलाची पाउडर, अब बनाना कैसे है, ये बनाना है कि एक कढ़ाई में शक्कर पानी दाल कर एक टार की चाशनी बना रखें, मैदा में दही, बेसन, सोडा, जो खाने वाला सोडा है, घी एक टी स्पून डाल दें, गरम डाल कर पानी डालें, अच्छा पानी को गरम कर लेना है, और खुब फेट लें, बैटर पतला नहीं करना है, आसानी से गिर जाए बस वैस चाशनी जादा गरम नहीं हो, चाशनी में केसर और इलाइची पाउडर डालें, गरम गरम रजभरी खाएं और खिलाएं, और इन्होंने आगे ये भी लिखा है, कि इस बैटर से जलेबी भी बना सकते हैं, क्या बात है, तो घर कोशिश करके देखोगी ला, बिल्कुल कोश और शक्कर और दूद ले ले, कोदो के खीर में जो बहुत महत्पुण हैं, वो है कि कोदो को जो है, वो धोलें और पानी में उबालें उसे, पानी में उबालेंगे और वो पक जाए, उसके बाद उसमें दूद डालके उसे उबालें, और उसमें शक्कर, आप चाहें तो ग राज़त लें अपने शोद्राव से बिल्कुल एक बेक ले लेते हैं रज्जो मौसी का रज्जो मौसी और मन्नो बहुरिया का नमस्कार